हेलो फ्रेंड, आप सब कैसे हैं? देखिए, आज बनाई हूँ प्याज की कचौड़ी और पराठा दोनों। बहुत ही आसान तरीके से बनाकर तैयार करेंगे और खाने में बहुत ही स्वादिष्ट लगेगी। कचौड़ी बनाने के लिए, भरने के लिए पहले प्याज के मसाला तैयार करेंगे। एक चम्मच तेल लिए हैं और आधा चम्मच जीरा लिए हैं। थोड़ी सी खड़ा धनिया डाले हैं और आधा चम्मच के लगभग अजवाइन और मंगरेला डाले हैं। और दो मीडियम साइज़ काट के प्याज ले लिए हैं बारीक बारीक, उसको डाल देंगे। एक बार इस तरीके से प्याज के पराठा बनाकर देखिएगा फ्रेंड, बहुत ही tasty बनती है। कचौड़ी और पराठा दोनों बनाएँगे। प्याज को थोड़ा सा सुनहरा होने तक भूंजेंगे, ज़्यादा नहीं भूंजेंगे। थोड़ी सी कद्दूकस करके अदरक डाले हैं और प्याज के साथ में अदरक को भी भूंज लेंगे। और दो हरी मिर्च काट के डालेंगे। दो हरी मिर्च डाल दिए हैं, इसलिए थोड़ी सी ही लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और थोड़ी सी हल्दी पाउडर डालेंगे। सभी मसाले अच्छी तरीके से भूंज गए हैं। अब उसमें दो से तीन चम्मच बेसन मिलाएँगे। अब बेसन को भी थोड़ा देर के लिए भूंजेंगे तो उसको थोड़ा सा कच्चा पना निकल जाए। तीन चम्मच बेसन डाले हैं। स्वाद के अनुसार नमक डालेंगे। आधा चम्मच के लगभग नमक डाले हैं। थोड़ी सी पाव भाजी मसाला डाले हैं। अगर आपके पास पाव भाजी मसाला है तो पाव भाजी मसाला डालकर बनाइएगा, बहुत ही tasty बनेगी। और नहीं है तो गरम मसाला भी डाल सकते हैं। कचौड़िया पराठा बनाने के लिए आटा लगाएँगे। उसमें एक चम्मच के लगभग तेल डाले हैं, जो रिफाइंड तेल है, और आधा चम्मच जीरा और मंगरेल डाले हैं, और स्वाद के अनुसार नमक डाले हैं। और सभी को अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। अगर ज़्यादा खास्ता कचौड़ी बनानी है ना तो रिफाइंड थोड़ा सा और ज़्यादा डालिएगा। और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर आटा को गूँथ लेंगे। आटा थोड़ा सा कड़क ही गूँथेंगे। रोटी से थोड़ी सी कड़क होनी चाहिए, क्योंकि कचौड़ी बना रहे हैं। आटा को गूँथ लिए हैं। देखिए इस तरीके से आटा को रखेंगे। हल्का आटा कड़क ही है। पाँच मिनट के लिए आटा को रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अगर वीडियो हमारी थोड़ी सी भी पसंद आएगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को subscribe करिएगा और शेयर भी करिएगा कि इस तरीके से सभी लोग प्याज के पराठा बनाकर खाएँ। जो प्याज के मसाला बनाकर तैयार करी हूँ ना, इस तरीके से गोल गोल बना लेंगे कि भरने में आसान होगी। आठ लोई बनकर तैयार हो गई है। मैं तो सोची थी कचौड़ी बनाने के लिए फ्रेंड, लेकिन मेरा बेटा बोला, मम्मी, मैं पराठा खाऊंगा, इसलिए मैं पराठा भी बनाई हूँ। सभी को इस तरीके से भर लेंगे। अगर प्याज के मसाला इस तरीके से बना कर रखेंगे ना तो भरने में बहुत आसान होगी। और देखिए इस तरीके से गोल कर लेंगे। एक बार इस तरीके से प्याज के पराठा ज़रूर बनाकर खाइएगा फ्रेंड, बहुत ही tasty लगेगी। अगर थोड़ा सा और चटपटा खाना चाहते हैं ना फ्रेंड तो एक नींबू का रस डाल दीजिएगा, थोड़ा सा खट्टा खट्टा अच्छा लगेगा। सारे को इसी तरीके से भर लेंगे। आप हमारे वीडियो कौन कौन सी सिटी से देख रहे हैं फ्रेंड, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
वीडियो को शेयर भी करिएगा फ्रेंड। बहुत ही कम मेहनत में पराठा बनकर तैयार हो गई है। देखिए कितना जल्द पराठा बनी है। इसमें ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है पराठा बनाने में। अभी बारिश का मौसम चल रही है तो कभी कभी सब्ज़ियाँ नहीं मिलती है तो प्याज तो हर के घर में रहती ही हैं और बेसन। तो इस तरीके से पराठा ज़रूर बनाकर खाइएगा। एक छोटा सा कमेंट करके हमें बताइएगा कि कैसी बनी है। कचौड़ी को तल लेंगे। कचौड़ी तलने के लिए कढ़ाई लिए हैं, उसमें कढ़ाई में तेल डाले हैं। तेल जब गर्म हो जाएगी तो उसमें कचौड़ी को डाल दिए हैं। और कचौड़ी को मीडियम आंच पर ही तलिएगा कि अच्छे तरीके से फूली फूली कचौड़ी बने। अगर तेज़ आंच पर तलेंगे ना तो कचौड़ी लाल हो जाएगी, लेकिन अंदर से सीझेगी नहीं और क्रंची नहीं बनेगी, इसलिए मीडियम आंच पर ही कचौड़ी को तलिएगा। इस तरीके से अलटते पलटते सुनहरे होने तक तलेंगे कचौड़ी को। हमें प्याज की कचौड़ी बहुत ही अच्छी लगती है फ्रेंड खाने में, क्योंकि बनाना भी आसान है और खाने में भी tasty लगती है और बहुत जल्द ही बन जाती है। तो बारिश के मौसम में ज़रूर बनाकर खाइएगा। इसी तरीके से सारे कचौड़ी को तल लेंगे। देखिए कितनी फूली फूली कचौड़ी बनी है और देखने में ही कितना अच्छा लग रहा है। देखिए कचौड़ी हमारी तैयार हो गई है, अब इसको निकाल लेंगे। देखिए कचौड़ी का कितना अच्छा कलर आया है। सारे कचौड़ी को गोल्डन होने पर ही निकालेंगे तो अच्छा खास्ता बनेगी। अब चलिए पराठा बना लेते हैं। पराठा बनाने के लिए एक तवा चढ़ाए हैं और इस तरीके से बेल लेंगे। एक पराठा को पहले ही डाल दिए थे। पराठा थोड़ा पतला ही बेलें। अगर वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आएगी फ्रेंड तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और एक छोटा सा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी हमारी recipe. पहले पराठा को दोनों तरफ से सेके हैं, फिर उस पर थोड़ी सी घी लगाए हैं, फिर उसको पराठा को पलट कर सेकेंगे। देखिए कितनी फूली फूली पराठा बनकर तैयार हुई है। इस तरीके से प्याज के पराठा बच्चों को लंच में भी बना कर दे सकते हैं। इसी तरीके से पराठा को दोनों तरफ सेक लेंगे घी लगाकर। देखिए कितना अच्छा कलर आया है। देखिए पराठा और कचौड़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है। आज दही वाली चटनी के साथ इसको सर्व करेंगे। आप चाहे तो इसको सब्जी के साथ भी खा सकते हैं।